क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, a car leave Saraipali travel at 75 kilometre per hour and reach Raipur in 4 hour. The next time there was traffic and construction work on the road due to which the speed is decreased by 50 kilometer per hour. How long will the car take to reach Raipur? अब क्वेश्चन क्या हो रहा है देखो, कार जो है सराईपाली से ट्रैवल करता है 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड, 75 की स्पीड में, ठीक है, तो वो फोर, फोर आवर मीन चार घंटे में रायपुर पहुंचता है, ठीक है। जब नेक्स्ट टाइम आता है तो क्या था, ट्रैफिक और कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था, उस चक्कर में उसको स्पीड थोड़ा डिक्रीज करना पड़ा। कितना डिक्रीज किया, 15 किलोमीटर पर आवर डिक्रीज किया। तो 75 में हम लोग क्या करेंगे, 75 में 15 को माइनस कर देंगे, 75 माइनस 15 हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 60 kilometre per hour. How long will the car take to reach Raipur. अब इसमें हम लोग को ये बताना है कि स्पीड उसका स्लो हो गया है तो वो कितने टाइम पे करे, मतलब अपने प्लेस में पहुंचेगा, ठीक है। तो ये क्या है, रेसिप्रोकल है, क्योंकि स्पीड स्लो हुआ है तो टाइम क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा, रेसिप्रोकल है। तो अब क्या होगा, speed ratio speed proportional time ratio time, ठीक है। प्रोपोर्शनल जब होता है तो speed speed and time time हो जाएगा, और रेसिप्रोकल नहीं होगा तो स्पीड टाइम स्पीड टाइम ऐसे लिखेंगे, ठीक है। स्पीड क्या था फर्स्ट में 75, नेक्स्ट में 75 और 15 क्या हुआ था, डिक्रीज हुआ, तो माइनस किया तो क्या आया, 60 किलोमीटर पर आवर, तो 60 आ गया। टाइम क्या है, एक्स फाइंड करना है, और नेक्स्ट 75 किलोमीटर में वो फोर, अ, फोर आवर में 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा था, ठीक है। अब इसको अपॉन के फॉर्म में लिखे। अब इसके बाद क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, पहले, पहले जो डिवाइड हो रहा है उसको डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन। अब किससे जाएगा ये, थ्री से जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा twelve, five upon four, x by four. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, फोर एक्स हो गया, अब फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब क्या करेंगे, फोर को ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। फोर को ट्रांसफ़र किए, डिवाइड में आ गया, फोर फाइव जा फिफ्टी, तो एक्स की वैल्यू क्या आ रहा है, फाइव, मीन्स फाइव आवर में वो रायपुर आएगा, ठीक है, रायपुर रीच करेगा। सिक्सटी किलोमीटर की स्पीड से जब वो ड्राइव करेगा सिक्सटी किलोमीटर पर आवर से, तो वो फाइव आवर में अपने प्ले रायपुर पहुंचेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं क्या है।
If ten bulbs are lighted four hour every day for 60 days, then the electricity bill is 80 rupees. How many bulbs can be lighted for 3 hour every day for 16 days so that the electricity bill is 40 rupees? तो वो क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि टेन बल्ब से फोर आवर पर डे वो ऑन है, ठीक है? फोर आवर एवरी डे तो पर डे फोर आवर वो ऑन है और कितने दिनों तक? साठ दिन तक, सिक्सटी डेज़ तक। तो बिल कितना आ रहा है? एट्टी रुपीज़ तो अब कितने बल्ब को हम लोग three hour per day on रखेंगे सिक्सटी डेज़ तक तो इलेक्ट्रिसिटी बिल क्या आएगा? फोर्टी रुपीज़ ये भी क्या है? अभी देखो ये रेसिप्रोकल नहीं है, क्योंकि देखो जितना ज़्यादा बल्ब ऑन करेंगे उतना ज़्यादा बिजली बिल आएगा, जितना कम ऑन करेंगे उतना कम बिजली बिल आएगा। तो ये रेसिप्रोकल नहीं है तो इसको सीक्वेंस में ही लिखेंगे। इसमें क्या हो जाएगा देखो, let on electric charge of fifty rupees X bulb, fifty rupees जो बिल आ रहा है कितने बल्ब के लिए आ रहा है? एक्स बल्ब के लिए, क्योंकि एक्स अभी हम लोग को फाइंड करना है। Can light of the rate of three hour per day, three hour per day on करें कितने दिनों तक? सिक्सटीन डेज तक। फर्स्ट कंडीशन क्या है? वन बल्ब जो है, वन बल्ब जो है वो सिक्सटी डेज तक फोर फोर आवर ऑन रहता है, तो कितने टाइम तक ऑन रहा? टू फोर्टी आवर। तो टेन बल्ब जो है इसको हम लोग daily four hour on on रखेंगे सिक्सटी डेज तक, तो कितना होगा? टू फोर्टी इंटू टेन कर देते हैं, क्योंकि ये वन बल्ब का है ना, तो टेन बल्ब के लिए इंटू टेन करेंगे तो क्या आ रहा है? ट्वेंटी फोर हंड्रेड आवर। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है कि एक्स बल्ब है वो डेली थ्री आवर ऑन रहता है सिक्सटीन डेज तक, तो क्या होगा? Sixty into sixteen into three और एक्स बल्ब तीनों को मल्टीप्लाई किए तो क्या आ जाएगा? फोर्टी एट एक्स, ठीक है। अब इसमें फाइंड करने के लिए क्या करेंगे? Time taken by ten bulbs ratio total charge, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, समझाने के लिए लिख रही हूँ, ठीक है ना। ऐसे लिखोगे बल्ब बिल रेशियो प्रोपोर्शन क्या हो जाएगा? बल्ब्स रेशियो बिल, ठीक है। इस टाइप से लिखना है, ये लाइन लिखोगे, ये मैं तुम लोगों को समझाने के लिए। तो बल्ब, तो ये जो बल्ब है इसके ऑन होने में टाइम, ठीक है, यहाँ पे टाइम है, ठीक है। तो टाइम कितना लगा? टेन बल्ब को के ऑन रहने में टाइम कितना है? ट्वेंटी फोर आवर, और बिल कितना आ रहा है? एट्टी रुपीज़ आ रहा है टेन बल्ब्स का, ठीक है। नेक्स्ट में क्या है? फोर्टी एट बल्ब है और बिल कितना आ रहा है? फोर्टी रुपीज़। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, ये अपॉन में आएगा, zero zero cancel, eight three जा ट्वेंटी फोर, एट जीरो जा जीरो, एट फाइव जा फोर्टी फाइव, एट सिक्स जा फोर्टी एट, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है।
ये हो गया थ्री एक्स, यहाँ पे क्या लिखेंगे? थ्री एक्स, ठीक है। और यहाँ थर्टी और ये फोर, थर्टी इंटू फोर होगा। यहाँ पे हम लोग मिस्टेक किए, ठीक है ना, ये मिस्टेक हुआ, सॉरी। यहाँ पे क्या होगा, forty eight x upon forty, तो एट फाइव जा फोर्टी एंड एट सिक्स जा फोर्टी एट हो रहा है, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एक्स, तो यहाँ पे ठीक था, ठीक है। Six x is equal to क्या हो जाएगा, thirty into five, thirty into five होगा, ठीक है। फाइव जीरो जा जीरो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सिक्स है, सिक्स को ट्रांसफर किए डिवाइड में आएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो एक्स का वैल्यू क्या आ रहा है, twenty five bulbs. Means twenty five bulb को हम लोग three three hour four days sixteen days on रखेंगे तो बिल कितना आएगा, फोर्टी रुपीज़, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। A task is completed by 48 person in 25 days. If they work 8 hour per day, how many day will he needed to complete double the task if 30% work for 10 days, 10 hour every day? अब देखो क्वेश्चन क्या हो रहा है कि एक टास्क है उसको कंप्लीट करने के लिए 48 पर्सन 25 डेज तक वर्क करते हैं और पर डे वो 8 आवर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तब क्वेश्चन ये हो रहा है कि अब how many days, अब कितने दिनों तक थर्टी परसेंट वर्क करेंगे, डेली वो लोग टेन टेन आवर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, वर्कर फोर्टी एट है, यहाँ पे वर्कर डिक्रीज होकर थर्टी में, यहाँ पे क्या था एट आवर है और यहाँ पे टाइम क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। अभी हम लोग को क्या फाइंड करना है, डे फाइंड करना है, ठीक है। तो डेज अभी फाइंड कर लें, ये क्या है रेसिप्रोकल के फॉर्म में, तो अब इसका पहले हम लोग फोर्टी एट परसेंट का हम लोग आवर फाइंड करेंगे, then thirty percent के लिए आवर फाइंड करेंगे, ठीक है। Forty eight worker do one work in twenty five days, एक टास्क को कंप्लीट करने में उनको ट्वेंटी फाइव डेज लगता है। तो पहले क्या करेंगे, टाइम फाइंड करेंगे, टाइम आवर फाइंड करेंगे, ठीक है ना। तो फिफ्टी डेज में वो लोग per day eight hour work कर रहे हैं, तो फिफ्टी इंटू एट हो जाएगा, फिफ्टी एट या four hundred, means four hundred hour work कर रहे हैं, तो एक जो टास्क है वो कंप्लीट हो रहा है। अब थर्टी वर्कर का फाइंड करते हैं, थर्टी वर्कर है, एक्स डे वर्क कर रहे हैं और पर डे टेन आवर वर्क कर रहे हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, डे इंटू टाइम होता है ना, तो टेन इंटू एक्स क्या हो जाएगा, टेन एक्स, ठीक है। अब इसको हम लोग रेशियो के फॉर्म में लिख लेते हैं, number of worker, number of worker ratio में होगा, ठीक है। अभी क्योंकि रेसिप्रोकल है इसलिए कंटिन्यूअसली वही लिखेंगे, number of worker ratio number of worker, total hour of work, time ratio time. Number of worker first कितने फोर्टी एट, नेक्स्ट में कितने हो गए थर्टी वर्कर्स, ठीक है। थर्टी वर्कर्स का टाइम क्या है ten x and forty eight worker का टाइम्स फोर हंड्रेड। अब डिवाइड के फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है? यहाँ पे उसके बाद क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है? Forty eight into four hundred and ten into thirty, ठीक है? टेन थर्टी जा थ्री हंड्रेड, अब ये zero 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 cancel हो गया। थ्री वन जा थ्री थ्री सिक्स जा एटीन एंड सिक्सटीन फोर जा क्या होता है? Sixty four means sixty four days में थर्टी परसेंट जो है वो वर्क अपना कंप्लीट करेंगे, ठीक है? तो क्या बोला hence thirty worker finish the work double to the given work in twenty sixty four days ठीक है? अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव डेज़ था, हम लोग फिफ्टी से मल्टीप्लाई क्यों किए? क्योंकि इसमें क्वेश्चन में क्या बोला है? डबल क्वेश्चन में यहाँ बोला है ना कि जो वर्क उसी टास्क को डबल करना है तो डबल करने के लिए हम लोग फिफ्टी जो ट्वेंटी फाइव था ट्वेंटी फाइव डेज़ को डबल किए, क्योंकि डे को डबल करने बोला था तो ट्वेंटी फाइव को अगर डबल करेंगे तो क्या होगा? फिफ्टी डेज़ इसलिए इसको क्या लिए? फिफ्टी डेज़ लिए। उसके बाद इसको सॉल्व किए हैं, ठीक है ना? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। A and B A and B together complete a task in 24 days. C and D uh, C and B together complete the same task in 18 days and A and C together complete the task in 12 days. How many days will A take to complete the task if he work alone? अब देखो क्वेश्चन क्या हो रहा है? ए और बी मिल करके 24 डेज़ में वर्क कंप्लीट करते हैं सी बी 18 डेज़ में वर्क कंप्लीट कर रहे हैं A and C 12 days में वर्क कंप्लीट कर रहे हैं। अब इसमें हम लोग को ये बताना है कि ये जो ए है, ये अलोन मतलब अकेले कितने दिनों में वर्क कंप्लीट करेगा। तो पहले टुगेदर फाइंड करेंगे। देखो ए और बी ए और बी मिलके ट्वेंटी फोर डेज़ में वर्क कंप्लीट कर रहे हैं ना? ट्वेंटी फोर डेज़ में। तो वन वर्क को कंप्लीट करने में क्या हो जाएगा? रेसिप्रोकल होगा one upon twenty four. As it is B C मिलके कितने टाइम्स में कंप्लीट करेंगे? One upon eighteen days. A and C one upon twelve. ये हो गए थ्री इक्वेशन। अब इन तीनों को ऐड करते हैं क्योंकि हम लोग को ए का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है? तीनों को ऐड करें, यहाँ पे देखो equation A plus B B plus C A plus C तीनों को ऐड करेंगे one upon twenty four plus one upon eighteen plus one upon twelve. अब नेक्स्ट में देखो क्या करेंगे, A plus A two A हो गया, देखो यहाँ पे two A plus two B plus two C, इसलिए टू को कॉमन लेके A plus B plus C लिखे। इसका एलसीएम क्या होगा? सेवेंटी टू। देखो ट्वेंटी फोर एटीन और ट्वेल्व का एलसीएम क्या होगा?
सिक्स क्या आ जाएगा? सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, थ्री टू वन जा टू, टू वन जा टू, और ये क्या हो जाएगा? थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू। आ गया ना एलसीएम सेवेंटी टू। तो अब ट्वेंटी फोर से हम लोग सेवेंटी टू को डिवाइड कितने टाइम्स में डिवाइड होगा? थ्री टाइम्स में, ठीक है। एटीन, एटीन फोर जा क्या होता है? Seventy two and twelve six जा सेवेंटी टू। अब ऐड करें, six plus four ten, ten plus three thirteen, two को ट्रांसफर किए डिवाइड में आ गया, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे thirteen upon one forty four, ये क्या हो गया इक्वेशन फोर। अब इक्वेशन फोर में हम लोग बी प्लस सी को माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, ए का वैल्यू फाइंड हो जाएगा, ठीक है। ए प्लस बी सी में बी प्लस सी को अब माइनस करें, ठीक है। जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो क्या होगा, A plus B plus C minus B and minus C, तो B B and C C cancel, A आ गया, इसीलिए हम लोग बी प्लस सी को लिए थे, ठीक है, क्योंकि ए का वैल्यू हम लोग को फाइंड करना है। ए प्लस सी का वैल्यू क्या है, thirteen upon forty four and B plus C का वैल्यू क्या है, वन अपॉन एटीन, ठीक है। अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे, क्या आएगा, वन फोर्टी फोर, ये हो गया थर्टीन माइनस, अब थर्टीन जो है इससे हम लोग कितने टाइम्स में, एटीन जो है एटीन से कितने टाइम्स में डिवाइड होगा one forty four, eight times, eighteen eight जा one forty four, thirteen minus eight क्या हो गया, five, five upon one fifty, sorry one forty four. तो ए जो है वो one, one upon one, sorry five upon one hundred forty four days में वर्क कंप्लीट कर रहा है। तो वन वर्क को कंप्लीट करने में उसको कितना टाइम लगेगा, तो इसके लिए क्या करेंगे, A will do one work in one upon five upon one forty four days, ये अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। तो अपॉन में आया तो वन फोर्टी फोर ऊपर चला जाएगा, तो one forty four upon five, five से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, twenty eight whole five, four by five days. तो ये हो गया इसका आंसर। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। Question number sixteen, a task is completed by fifteen man in sixteen days, how many men will be needed to complete one fourth of the task, task in fifteen days. अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक टास्क को फिफ्टीन मैन, पंद्रह लोग, एक टास्क को पंद्रह लोग मिलके सोलह दिन में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि कितने आदमी लगेंगे उसी, मतलब उस वर्क को, ठीक है, जो वर्क है उसका वन बाय फोर पार्ट, ठीक है, कंप्लीट नहीं, उसी वर्क के वन बाय फोर पार्ट को पंद्रह दिन में कंप्लीट करने के लिए कितने आदमी लगेंगे। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, वन बाय फोर, देखो सिक्सटीन डेज है तो सिक्सटीन डेज का वन बाय फोर्थ करेंगे पहले।
देखो fifteen man finish one work in sixteen days. तो अब क्या बोला है, fifteen man one by fourth work को कितने टाइम्स में कंप्लीट करेंगे, तो क्या करेंगे, sixteen into one by four, four four जा सिक्सटीन, तो कितने दिनों में कंप्लीट करेंगे, फोर डेज में। फिफ्टीन मैन जो है वो वन बाय फोर्थ वर्क को फोर डेज में कंप्लीट करेंगे। अब क्या करें, एक्स, एक्स ले रहे हैं क्योंकि अभी हम लोग को मैन फाइंड करना है, how much man बोला है, तो let X man finish one by fourth of that work in fifteen days. X man fifteen days में one by four work complete करेंगे, ठीक है। तो अब अगेन क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा, इसलिए number of man, number of man proportion number of days ratio number of days. Number of man first में क्या है, फिफ्टीन, फिफ्टीन है, ठीक है। नेक्स्ट में कितने हैं, एक्स। फिफ्टीन मैन जो है, अ, देखो एक्स मैन जो है वो कितने दिनों में कंप्लीट करे हैं, फिफ्टीन डेज में, और जो फिफ्टीन मैन है वो कितने दिनों में कंप्लीट करे हैं, फोर डेज में। अब इसको अपॉन के फॉर्म में लिखते हैं, fifteen upon X, fifteen upon four. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, fifteen x and fifteen four जा सिक्सटी, फिफ्टीन को ट्रांसफर किया डिवाइड में, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो कितने मैन होंगे, four man. Means hence number of required man is four. चार लोग मिलके पंद्रह दिन में one by fourth work complete करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं क्या है। A camp has sufficient provision for, for 120 soldiers. If after 40 days 40 soldiers were deputed elsewhere, how long will the remaining provision last for the remaining soldier? अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक जो कैंप है यहाँ पे राशन होना था, ठीक है, प्रोविजन लिख दिया है। कैंप में 120 सोल्जर के लिए, ठीक है, राशन है, सफिशियंट राशन है, कितने दिनों के लिए है, 40 डेज के लिए सफिशियंट। ये, ये असल में ये जो क्वेश्चन है ना ये रॉन्ग है, ठीक है, क्वेश्चन में मिस्टेक है। यहाँ पे आफ्टर 40 डेज बोला है, लेकिन सफिशियंट कितने दिनों के लिए सफिशियंट है इसको तो बताया ही नहीं क्वेश्चन में। फर्स्ट में बताना पड़ेगा ना कि ये कैंप है sufficient provision for 120 soldiers for that days, days नहीं दिया है, ये डायरेक्ट 40 डे आफ्टर 40 डेज दिया है, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे क्वेश्चन में यहाँ पे क्या होगा, अ कैंप है sufficient provision for twe-, uh, 120 soldiers For sixty days, sixty days होगा क्वेश्चन में, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, इफ आफ्टर फोर्टी डेज, देखो वन ट्वेंटी सोल्जर्स के लिए साठ दिन के लिए जो राशन है वो है, आफ्टर फोर्टी डेज मतलब चालीस दिन के बाद चालीस सोल्जर जो हैं वो कहीं और ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो अब ये बताना है कि जो रिमेनिंग है मतलब चालीस चले गए तो कितने बचे, अस्सी, एट्टी। तो एट्टी सोल्जर्स के लिए लास्ट, लास्ट डेज बोला, सिक्सटी डेज था, फोर्टी को माइनस किया मतलब ट्वेंटी डेज, तो ट्वेंटी डेज के लिए कितना राशन होगा या कितने दिनों के लिए राशन होगा ये बताना है। क्वेश्चन ही मिस्टेक है। अब देखो इसको सॉल्व कैसे करेंगे। In the camp of 120 soldier the ration for 60 days is sufficient. Means 60 days का राशन है कितने सोल्जर्स के लिए, 120 सोल्जर्स के लिए। आफ्टर 40 डेज, 40 दिन के बाद 40 सोल्जर जो चले जाते हैं, तो आफ्टर 40 डेज तो 40 दिन के बाद कितने दिन बचेंगे, 60 डेज थे तो 60 माइनस 40 किए तो कितने रिमेनिंग डेज कितने हैं, 20, ठीक है। अब इसमें क्या है, रिमेनिंग सोल्जर फाइंड करेंगे। स्टार्टिंग में 120 थे, फिर 40 चले गए, तो कितने रिमेनिंग हुए, 80 सोल्जर्स अभी भी बचे हुए हैं, ठीक है। 80 सोल्जर्स एंड 20 डेज। तो अब इसमें हम लोग एक्स डे फाइंड करते हैं कि अब जो 80 सोल्जर्स है इनके लिए कितना प्रोविजन बचा हुआ है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, number of soldiers ratio number of soldiers proportion number of days and number of days, क्योंकि ये रेसिप्रोकल होगा। तो नंबर ऑफ सोल्जर्स कितने थे, 20, अब 40 के जाने के बाद कितने हो गए, 80। नंबर ऑफ डेज, 80 सोल्जर्स के लिए कितने दिन क्या खाना बचा हुआ है या जो प्रोविज़न है कितने टाइम का, ये कैसे फाइंड करेंगे। तो अभी के लिए क्या लिखिए है, एक्स। नंबर ऑफ डेज कितने हैं हमारे पास, 20, 20 डेज अभी बचे हुए इसलिए 20 लिखे, ठीक है। 120 अपॉन 80 और ये proportion means equal x upon 20, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, एटी एक्स हुआ। अब देखो ओनली क्या करते हैं, 20 को ट्रांसफर करते हैं, ये अपॉन में है, 20 ट्रांसफर किया तो मल्टी में मल्टीप्लाई में गया, ठीक है। अब देखो जीरो जीरो कैंसिल किए, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर जीरो जा जीरो। तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ रहा है, थर्टी। मीन्स एट्टी सोल्जर्स जो है उनके लिए कितने दिनों का राशन बचा हुआ है रिमेनिंग, थर्टी डेज। तो ये होगा इसका आंसर। अब क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं क्या है। If 11 spiders spins 11 web in 11 days, then how many webs will one spider spin in one days? Easy question है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 11 स्पाइडर है वो 11 वेब को 11 डेज में बनाते हैं, ठीक है। तो अब ये फाइंड करना है जो वन स्पाइडर है वो वन डे में कितना वेब बनाएगा। तो क्या होगा, अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Eleven web eleven spider eleven day में कंप्लीट करते हैं, ठीक है? तो one web eleven one web को इलेवन स्पाइडर मिल के कितने दिन में बनाएँगे? तो क्या करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे? Eleven upon eleven means one days में। वन वेब को इलेवन स्पाइडर मिल के वन डेज़ में कंप्लीट कर लेंगे। तो eleven spider make one web in one day, ठीक है? अब क्या हो रहा है, वन स्पाइडर का फाइंड करना है। तो one spider takes X day, अभी हम लोग को डे फाइंड करना है ना कि एक स्पाइडर जो वो कितने दिनों में बनाता है। तो one spider takes X day to make one web, one web one spider कितने दिनों में बनाएगा, एक्स डेज में बनाएगा, ठीक है। अब ये रेसिप्रोकल है तो इसको क्या, eleven spider and ratio one spider, X day and one day, eleven upon one X upon one, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स वन जा एक्स एंड इलेवन वन जा इलेवन, तो एक्स क्या आ रहा है इलेवन, मीन्स वन स्पाइडर जो है वो वन वन वेब को इलेवन डेज में कंप्लीट करेगा। लास्ट क्वेश्चन है question number nineteen, two taps to together fill a tank, two tap होगा ना, टू लिख दिया यहाँ पे, टी डब्ल्यू ओ वाला टू होगा। Two taps together fill a tank in six hour, मतलब जो दो टैब हैं वो दोनों मिल के एक टैंक को सिक्स आवर में फुल करते हैं, ठीक है। One of the taps alone fill in ten hour, अब उन दोनों टैब में से एक टैब जो है वो टेन आवर में कंप्लीट मतलब उस टैंक को फुल कर देता है, तो जो सेकंड वाला टैब है वो कितने टाइम पे फुल करेगा अब ये बताना है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या रहा है, टैब टू टैब्स है ना, तो हम लोग क्या किए, ए को फर्स्ट टैब लिए और बी को सेकंड टैब लिए, ठीक है। तो ए एंड बी ये दोनों मिलके एक टैंक को सिक्स आवर में फुल कर लेते हैं, तो वन आवर में ये दोनों मिलके कितना कंप्लीट करेंगे, वन आवर में फर्स्ट और सेकंड दोनों टैब मिलके वन आवर में वन बाय सिक्स पार्ट को फुल करेंगे, ठीक है। तो अब क्या बोल रहा है question, A fill one part of tank in ten hours. इसमें क्वेश्चन क्या था कि जो एक टैब है वो टेन आवर में फुल कर लेता है टैंक को, तो ए तो फर्स्ट वाले को ए ले लिए, तो ए जो है वो वन पार्ट ऑफ टैंक को फुल करने में कितना टाइम ले रहा है, टेन आवर। तो वन आवर में वो कितना कंप्लीट करेगा, one by ten. One hour में वही ए टैब जो है वो कितना टाइम लेगा, one by ten part of tank को फुल करेगा। तो ए क्या हो गया, वन बाय टेन, ये बन गया इक्वेशन टू। अब क्या करेंगे, इक्वेशन वन में इक्वेशन टू का वैल्यू पुट करते हैं। अब ए के प्लेस में वन बाय टेन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ले लिए अब देखो ए के प्लेस में वन बाय टेन ले रहे हैं plus B is equal to one by six ठीक है? वन बाय टेन को ट्रांसफ़र करिए माइनस में आ गया। सिक्स और टेन का एलसीएम क्या होगा? थर्टी ठीक है? सिक्स से टेन को डिवाइड थर्टी को कितने टाइम्स में डिवाइड करेंगे? फाइव तो यहाँ पे आ गया फाइव माइनस है माइनस टेन थ्री जा थर्टी एंड थ्री वन जा थ्री फाइव माइनस थ्री क्या होता है? हाँ फाइव माइनस थ्री क्या हो जाएगा? यहाँ पे टू टू अपॉन थर्टी आ रहा है टू वन जा टू टू फिफ्टीन जा थर्टी इसलिए यहाँ पे क्या लिखे हैं? वन अपॉन फिफ्टीन मीन्स क्या हो रहा है? टैब बी जो है, ठीक है, ये बी का वैल्यू आया ना B is equal to one by fifteen one by fifteen ठीक है? तो जो टैब बी है वो वन बाय फिफ्टीन पार्ट को फुल करेगा एक घंटे में। देखो जो टैब बी है वो एक घंटे में वन बाय फिफ्टीन पार्ट को फुल करेगा, भरेगा। तो तो जो सेकेंड टैब है वह वो कितना टाइम ले रहा है? अब इसको रेसिप्रोकल कर देंगे। वन आवर में one by fifteen part complete कर रहा है। तो वन पार्ट को कंप्लीट करने के लिए इस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो क्या हो जाएगा? Hence on opening second tap it takes fifteen hour to fill the tank मतलब अब हम लोग सेकेंड टैब को ऑन करेंगे तो वो फिफ्टीन आवर में टैंक को फुल करेगा। इस टाइप से इसको बस सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा सॉल्व हो गया। एक्सरसाइज थ्री कंप्लीट हो गया है। I hope आप लोग को वीडियो समझ में आया होगा। समझ में आया तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.